Hello friends, welcome back to myhungerzone. Friends, आज हम बनाएंगे मावे वाला गुलाब जामुन। इसके लिए दो से तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है। मैंने यहाँ पास लिया है एक कटोरी मावा जो 250 ग्राम के आसपास है, 20-30 ग्राम के करीब मैदा और एक कटोरी चीनी, ये 250 ग्राम है। और यहाँ पास पानी, पानी को पानी को मैं पैन में डाल लूँगी और उसमें चीनी को डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी यहाँ पर शुगर सिरप बनाने के लिए। और इसे अच्छे से चलाने के बाद मैं इसमें इलायची का जो पाउडर है ना, मैं उसे क्रश करके डाल लूँगी यहाँ पर इलायची को। और यहाँ मावे को मैं प्लेट में इस तरह के चौड़े प्लेट में निकाल कर इसे अच्छे से हाथों से मसल लूँगी, चिकना कर लूँगी। और ये देखिए ये स्मूथ हो गया। अब इसमें धीरे धीरे करके मैदे को ऐड करेंगे और इसमें मैदा पूरी तरह से घुल मिल जाएगा। अगर आपको थोड़ा बहुत ज़रूरत हो तो यहाँ पास लिक्विड के तौर पे दूध का यूज कर सकते हैं। मुझे यहाँ पर ज़रूरत नहीं पड़ी है तो मैंने यहाँ पर बिल्कुल नहीं यूज़ किया है। और इसमें फूलने के लिए मैं यहाँ पर बिल्कुल एक पिंच जितना खाने वाला सोडा ऐड कर लूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। देखिए ये अच्छा से मिक्स हो गया। इसने प्लेट का साइड जो है खुद से ही छोड़ दिया। फिलिंग के लिए मैं यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स को मैंने बारीक काट लिया। इसमें थोड़ा सा मिक्सचर को लेकर ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और अब इसका एक पेड़ा बना लेंगे। आप जितना बड़ा साइज रखना चाहें रख सकते हैं। और इसके अंदर ये फिलिंग रख करके इसे अच्छे से सील पैक कर लेंगे। मावे वाले गुलाब जामुन की खास बात ये होती है, थोड़ा बहुत इसमें दरार रहता है तो भी ये फटता नहीं है तेल में जाकर। और इस तरह से इसे चिकना होने तक गोल बना लेंगे। और यहाँ पर देखिए चाशनी भी ऑलमोस्ट डन है हम लोगों की। और इसे इन सभी बॉल्स को मैं एकदम लो फ्लेम पर इसे फ्राई कर लूँगी गोल्डन ब्राउन होने तक। ये एक बैच फ्राई होने में ऑलमोस्ट 10 से 15 मिनट का टाइम लग जाता है। इसे हाई फ्लेम पर बिल्कुल ना करें, नहीं तो ये क्या है ऊपर से काला और अंदर से बिल्कुल ही कच्चा रह जाएगा। और ये देखिए ये पूरा गोल्डन कलर आ चुका है। और यहाँ पर मैंने इसे थोड़ा सा डीप किया है, आप अपने अनुसार थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं। और इसमें मैं सेकंड बैच को डालकर इसे भी फ्राई कर लूँगी। इसमें थोड़ा सा ज़्यादा मैं डाल लूँगी। और यहाँ पर जो बॉल्स है ना, उनको मैं तुरंत ही चाशनी में डाल दूँगी, क्योंकि ठंडे होने से जो है ये चाशनी को एब्जॉर्ब करने में टाइम लगाते हैं। और यहाँ सेकेंड बैच भी डन हो गया है, इसे भी मैं प्लेट में निकाल कर वापस से चाशनी में डाल लूँगी और आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी।
और ठंडा होने के बाद मैं इसे कटोरी में यहाँ पास देखिए मैंने निकाल लिया और ये देखने में कितना सुंदर और यमी लग रहा है। फ्रेंड्स, आपको अगर ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। Thanks for watching, till then bye bye.